उत्तर प्रदेश की युवा महिला पत्रकार पल्लवी हमारे साथ है। जोहार, नमस्कार, आदाब, मैं अपराजिता पांडे, आप देख रहे हैं हजारीबाग अपडेट्स। सबसे पहले तो पल्लवी, भगवान बिरसा मुंडा की धरती पर जोहार।
बहुत आभार आपका और जो दर्शक हमें देख रहे हैं उनको नमस्कार।
अच्छा, जनरली जैसे हम लोगों ने जाना ऑफ द कैमरा, जनरली पत्रकारिता के क्षेत्र में अगर कोई आते हैं या फिर अगर इस तरह से कोई भी चैनल ओपन करते हैं खुद का, तो पहले किसी ना किसी चैनल से शुरुआत करके फिर ओपन करते हैं। लेकिन अभी ऑफ द कैमरा हम लोग बात कर रहे थे कि आपने अपना चैनल शुरुआत करा अपने कलीग के साथ और वहीं से अभी अब 18 मिलियन और पता नहीं कितने मिलियंस जो हैं, और उसके साथ अखबार भी आपके चल रहे हैं, पत्र, पत्र जो पत्रिकाएं हैं वो भी चल रही हैं, आपका YouTube चैनल भी चल रहा है, लोग इतना पसंद भी कर रहे हैं। कैसे अचानक से मतलब इस ये में आ गए?
कुछ मिस हो गया आपसे, वेबसाइट और एप्लीकेशन वो मिस हो गया था।
<laughs> अरे भाई साहब, सही बात है, ये तो बहुत मेहनत से एक एक चीजें आती है, माफी चाहती हूँ मैं।
हाँ भाई, ऐसा होता है ना कि तिनका तिनका जोड़ के झोपड़ी बना है, तो उसमें से अगर उसका एक भी पिलर गिर जाएगा तो मतलब समझिए जान निकल जाएगी, तो दो छूट गया था तो मैं जोड़ दिया।
एग्जैक्टली, सही बात है, सही बात है। और उसमें सबसे मेन चीज है जो अभी हम लोग दोनों भूल रहे हैं, हमारी वो जनता जो हम लोगों को आगे बढ़ाती है, उनका प्यार।
ये तो भैया ये बताऊं, लोग चूल्हे पे रोटी बनवा बनवा के मेरा हालत खराब कर दी होते, लेकिन लोगों ने इतना सपोर्ट किया। एक गांव की लड़की को कभी ये नहीं आका कि मतलब ये लड़की जो है इसमें वो कैपेसिटी नहीं है, ये ये लड़की है, इस तरीके का मतलब मुझे लगता है कि
एक धारणा जो लोग सेट कर लेते हैं कि भाई महिला है, लड़की है, तो उसका ये काम फिक्स है, इनसे नहीं होगा,
नहीं हो पाए, इनसे नहीं होगा, इनसे नहीं होगा। ये पापा की परी हैं, स्कूटी जब चलाएंगी तब पैर जो है वो पैर से ही ब्रेक लगाएंगे, इनको पता नहीं है हाथ से ब्रेक कैसे लगता है।
पैर से ब्रेक मारेंगे।
ये ये धारणा है अपने समय।
सही बात, ये धारणा इन्होंने भी मिलके तोड़ी है। आज हजारीबाग अपडेट्स के भी जो दर्शक देख रहे हैं उनको हम लोगों की तरफ से, हमारी टीम की तरफ से भी बहुत आभार, क्योंकि आप लोगों की ही वजह से, मैं बारंबार बोलती हूँ, हम लोग हैं, हमारा भी जो चैनल है इनकी वजह से है, और एक एक पिलर जोड़ करके खड़े करते हैं। कब किस ईयर में आप इसमें दाखिल हुई और कैसे कैसे आप नॉर्मली मास्टर्स कर रही थी जिस वक्त पत्रकारिता के क्षेत्र में आई और आपको लगा कि फिर कर लेना चाहिए ये भी कोर्स?
हम्म हम्म बहुत ज्यादा मतलब डर लग रहा है भाई, ज्यादा रिसर्च करके आई हैं क्या?
अरे नहीं नहीं, हमारा काम ही वही है ना, पत्रकारिता में है तो रिसर्च।
दिसंबर दिसंबर 2018, उन्नीस मान लीजिए, क्योंकि एकदम आखिरी उन्नीस से काम।
अच्छा, दिसंबर 2018 में, हाँ एकदम आखिरी था। 19 से आपने शुरुआत करी, कैसे शुरुआत करी? दो लोग आप लोग थे, क्या सोचा सबसे पहले?
एक फ़ोन था अभी जिससे ये लाइव चल रहा है, वो एप्पल का बड़ा महंगा फ़ोन है। मेरे पास जो फ़ोन आया था वो दीदी का छोड़ा हुआ फ़ोन आया था, मतलब उसकी शादी हो गई, फिर दीदी ने मुझे एक फ़ोन दे दिया था, उसी से छो, छोड़ा हुआ।
वही हमें खैरात में मिलता ही है, छोटे बच्चों को, भाई बहनों को ही मिलता है।
और पता है आजकल के जो बच्चे हैं जो जिन जो हमेशा इस चीज़ को लेकर कोसते हैं, अरे भाई हमारे पास संसाधन नहीं है, मेरे पास ये नहीं, मेरे पास वो नहीं। मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया था, पोस्ट ग्रेजुएशन जब मेरा चल रहा था तब मुझे एक स्मार्टफोन देखने को मिला था।
कर रही थी आप,
उसका कैमरा ऐसा था ना कि मतलब एक इंसान ऐसे बैठा हुआ हो तो उसको भी एकदम पूर्णिमा की रात दिखा दे वैसा, एकदम एकदम अजीब तरीके का था। लेकिन उस उस पर भी लोगों ने आ, मतलब प्यार दिया, सपोर्ट किया।
सपोर्ट किया उस पे भी, उस ब्लर वीडियो पे भी बिल्कुल निखरा हुआ प्यार इन लोगों ने दिया है।
ये ये बस ये बात सही है। दर्शक या जो मैं कैसे बताऊँ कि ये खून बह रहा है तो उसमें भी उन्हीं का वो है कि कहाँ बैठे होते कहाँ पहुँचा दिए, मतलब आप मेरा इंटरव्यू ले रही हैं यहाँ तक पहुँचा दिए, तो ये है।
सही बात है। उत्तर प्रदेश में कुछ बचा नहीं क्या? हजारीबाग भी आ गए, मतलब पहली बार आई हैं।
नहीं नहीं, ये गलत बात है। मेरे चैनल का नाम ही भारत एक नई सोच, मैं पूरा भारत जाऊंगी और जरूर जाऊंगी, <laughs> मतलब ये गलत बात है।
अच्छा, कभी मौका मिले, कोई क्षेत्र नहीं होता है।
अरे एक पत्रकार का ना कोई क्षेत्र नहीं होता। ये ये जो ये ये जो बांधते हैं ना समय सीमा, ये हालांकि हाँ मैं किसी को मतलब मैं किसी को गलत या सही नहीं कह रही हूँ।
हाँ, कि आप यहाँ के हैं,
ये जो ये क्राइटेरिया बना है ये प्रिंट मीडिया से बना है।
ये बेड़ियां जो बांध देते हैं लोग, बेड़ियां, एग्जैक्ट, हाँ हाँ हाँ,
नहीं, ये जो लोकेशन वाला ये जो मीडिया बना है वो प्रिंट मीडिया से बना है। हम यहाँ के ब्यूरो चीफ हैं, हम इस इलाके के ये हैं, इस इलाके, सोशल मीडिया में कोई
नहीं वो बनाने का भी एक इसी वजह से है ना, क्योंकि आपस में आप अगर गोल निर्धारित करते हैं तो काम बेहतरी पे और ऊंचा उड़ान ये करता है। अब जैसे क्या है कि व्लॉगिंग तरह का हम लोग जो है पत्रकारिता की शुरुआत किए हैं, तो ये नई पत्रकारिता है, इसके लिए नई उड़ान है और लंबी उड़ान और दूर तक उड़ान,
ये सही है। हम्म। ये जरूरी पत्रकारिता थी, ये बात है। ये नई पत्रकारिता नहीं, ये जरूरी पत्र। वो जो लुटियन मीडिया में बैठने वाले दिल्ली वाले पत्रकार थे, उन्होंने कभी दिखाया क्या किसान कैसे मर रहे हैं? उन्होंने दिखाया? दो घंटे का जाम लगता है, ये लोग अपने प्राइम टाइम शो में चिल्लाते हैं, अरे बाप रे लोगों को ऑफिस जाना था, लोगों का ऑफिस, बच्चों का ये, बच्चों का वो। और वो बच्चे जो किसान का बारिश नहीं हुआ, उसके बच्चे पढ़ नहीं पाए, उसकी बेटी की शादी नहीं हो पाई, वो फांसी पर लटक गया, उसको क्यों नहीं दिखाया इन्होंने? इसलिए इस मीडिया का जन्म हुआ है।
और इस जरूरी
और ये लोग ये लोग यूट्यूबर यूट्यूबर कह के चिढ़ाते हैं। ये जानिए कि समाज में यूट्यूबर्स की बहुत ज़रूरत है। अगर ना हो ना तो आज भी किसान कोई वैल्यू नहीं, मजदूर कोई वैल्यू नहीं। हम हैं जो ग्राउंड पर पहुंच कर दिखाते हैं, नहीं तो ये लोग तो एक बड़ा सा स्क्रीन ले लिए हैं, वहां से ये लोग हाँ फो, फोटो ले आते हैं और बस वो फोटो दिखाकर पूरा एक प्राइम टाइम शो बना देते हैं।
सारी फैसिलिटीज हैं।
यही है क्या पत्रकारिता? ये तो नहीं थी हमारे जहन में।
सही बात है।
पत्रकार वही था जो झोला उठाता था और एक चप्पल जिसमें जो चप्पल भी टूटी होती थी उसको सिलाया हुआ पहन के निकलता था, वो था।
नहीं वो तो वो तो अब चलिए, वो तो अब चीजें तो धीरे धीरे अपर लेवल पे तो जाती ही है ना, उस हर चीज की महत्ता है अपनी, है ना।
नहीं मतलब स्ट्रगल है।
अब जैसे मान लीजिए कि बड़े चैनल हैं, अब उनको चाहिए ही हर एक क्षेत्र में पत्रकार।
नहीं मतलब मैं
अब ये पत्रकार अगर दूसरे क्षेत्र में चले जाएंगे तो फिर यहाँ वाला कौन करेगा? और हम लोग क्या है कि कम संसाधन है, कम लोग हैं, हम लोग भाई ओपन माइंडेड होकर के हर तरफ जरूरत की पत्रकारिता जो आपने बात कही, हर तरफ जा करके चीजें जो सच्चाई है, जो दिखाना चाहते हैं, जिस वजह से जो जहन में हम लोगों की आग लगती है, जो हम लोग दिखाना चाहते हैं वो दिखा सकते
पता है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है।
हैं। एग्जैक्टली, शुरुआती दौर से
अगर उन्होंने वो गैप ना दिया होता तो सोशल मीडिया पैदा ही नहीं हुआ होता।
हाँ पैदा ही नहीं होता,
सीधी बात ये, ये पूरे जो बड़े मेन स्ट्रीम मीडिया के घराने हैं, ये शहरीवादी हैं, इन्हें शहर की चिंता है, गांव की नहीं है। ये बात आप मानिए, क्योंकि मैंने देखा है, मैंने देखा है अपनी आंखों से कि आ, मतलब एक किसान पूरी ज़िंदगी मेहनत कर रहा है, लेकिन वो रोटी नहीं उगा पा रहा है। पार्ले जी वाले जो है ना, वो पाँच रुपए का बिस्किट बेचते हैं, जाके तीन रुपए का खरीद के दिखाइए, नहीं मिल सकता।
नहीं मिल सकता है।
लेकिन ये जो किसान है वो उगा रहा है, वो वो खुद भी नहीं तय कर सकता कि वो कितने में बेचेगा।
सही बात।
ये इस मुद्दे को पता है कौन समझ सकता है? जो खुद किसान के परिवार से आता है, वो वो इस चीज़ को रिलेट कर पाता है।
सही बात।
तभी तो हम लड़ते हैं, हम पूछते हैं कि हम, तभी तो हम खटकते हैं, सीधी बात।
हाँ खटक अब आप सच बात बोल दीजिएगा।
अग
अब आप अगर अब अब अगर नब्ज पकड़ लीजिएगा अब तो खटकिएगा ना।
तो खटक जाए। बस इसीलिए ये बड़े घराने वाले हमें चिढ़ाते हैं कि ये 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 यूट्यूबर्स हैं, इनको कुछ नहीं करना है, इन्हें बस वायरल खबरें ये दिखाते हैं और व्यूज़ ले जाते हैं।
चलिए अब इन बातों को
तो भैया आप भी आइए, खुला हुआ है फिर आप भी कमाइए, हमने रोका है क्या? अब देखिए एक बात समझिए, ये जो सोशल मीडिया का ये यूट्यूब का जो फ़ील्ड है ना, इसमें अंजना ओम कश्यप भी उसी प्लेटफॉर्म पर दिखती हैं, आप भी उसी पर दिखती हैं, मैं भी उस पर दिखती हूँ। और ये जनता जो है ना, वो व्यूज़ से तय कर देती है कि कौन असली पत्रकारिता कर रहा है। बस ये, इससे आप समझ सकते हैं,
कौन ज़्यादा लोगों के दिल तक उतर रहा है?
बस यही खटकता है बस, और कुछ नहीं।
सही बात। खैर इन कटाक्ष की चीज़ें जो हैं इनको हम लोग साइड करते हैं और 2019 पे आते हैं।
हम्म।
2019 से आपने शुरुआत करी कितने लोग थे उस वक्त?
दो लोग थे।
दो लोग थे। क्या नाम है? नाम बताना चाहेंगे?
<laughs>
नाम क्या था?
मेरा पल्लवी है, उनका ब्रिजेंद्र है।
आपका और ओके ब्रिजेंद्र जी और
पर ये चीज़ें हम आ, आ, नहीं बताते हैं सोशल मीडिया पे।
हाँ हर चीज़ें कुछ चीज़ें बैकबोन हाँ।
नहीं नहीं, लोग लेबल लगा के जाते हैं, लेबल लड़का लड़की ये तो वो, तो इसलिए कुछ चीज़ें सोशल मीडिया पर ना आए वो ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म सही बात है। दो लोग और एक सेकंड हैंड वो भी खैरात में भाई भाई बहन से मिला हुआ जैसे हम सबको मिलता आया है वहाँ से आपने शुरुआत करी।
वो फ़ोन
सबसे पहला वीडियो कौन सा बनाया था आपने?
एक पानी, मैं बता, याद है, बोलिए तो हंसी आ गया।
वो तो याद होगा हाँ।
पानी की टंकी थी मेरे गांव में छत पे। अब लोग बोलेंगे गांव भी है और पानी की टंकी भी है, ठीक ठाक मतलब ज़मीन है तो पानी की टंकी बेवत से कैसा लग गया था। तो पानी की टंकी थी, उसका जो ढक्कन था वो टूटा हुआ था। <laughs> अब आप बोलिए तो मुझे याद आ गया तो मैं बता दूं, ये मेरे एक ब्लॉग चैनल पे एक वीडियो भी है उसका।
अच्छा अच्छा।
तो ऐसे मैं, ये उसका उभरा वाला हिस्सा था, उस पर ऐसे फ़ोन रखी थी और मैं उस पर बना रही थी, क्या ही बनाऊंगी, मतलब कुछ ना पत्रकारिता का कुछ नहीं पता है, कैसे बोलना है नहीं पता है, बस इतना पता है बोलना है, क्या बोलना है ये तक नहीं पता, बस बात रखनी है।
हाँ हाँ। ओके। बस बात रखनी है।
तो ऐसे मैं फ़ोन रख के और महिला सुरक्षा पे ही कुछ बता रही थी कि अगर लड़कियां बाहर निकल, बस वही फोन आ, कॉल आ गया, मैं फ्लाइट मोड वगैरह डालना भूल गई और फोन ऐसे जो पलटी खा के भैया गिरा है, मैं मैं कैसे बताऊं कि जैसे किडनी आपकी चली गई हो, लीवर चला गया हो, वैसा वाला दुख हुआ है।
अच्छा अच्छा। कहीं वो फ़ोन पानी में तो नहीं चला। भाई भूल गए।
और उस फोन को खोल के और खपड़ा पे सुखाया गया था और तीन दिन बाद वो फोन आप यकीन मानिए चल गया। तो वो भगवान मुझे मैसेज दे रहे थे कि आपको यही काम करना है।
सही बात है कहते हैं यू यही काम करना है। अच्छा एक और तारीफ़ करना चाहूँगी क्योंकि वो बात काबिल तारीफ़ है। आ, कई लोग कई तरह के पत्रकार होते हैं कई चीख चिल्ला के बातों को रखते हैं कई बहुत मेहनत करते हैं अपनी भाषा पे अपने लैंग्वेज पे अपने लहजे पे। कई लोग होते हैं जो बड़े आम भाषा आम बोलचाल में सहज तरीके से हर बात को रख देते हैं। वो है पल्लवी राय।
इसके पीछे का कारण है, पूछे कैसे? जो चिल्ला रहे हैं उनका अपना एक व्यूअर, उनका अपना एक सोच होता है।
एक जोन अलग उन्होंने सेट कर रखा होता है,
हाँ, उनको पता, उन, पता है जो मतलब मैं तो मिलती हूँ लोगों से, तो लोगों का ये कहना होता है कि जैसे लोग अपने लाइफ में बड़े चिढ़े हुए हैं, फ्रस्ट्रेट हैं, उनको किसी पे गुस्सा निकालना है, तो जब मैं चिल्ला के बोलता हूँ तो लोगों को लगता है ओहो इनको तो मुझे बोलना था, इन्होंने बोल दिया। तो इस, मतलब लोग ये कहते हैं।
मतलब उन्होंने एक जोन सेट कर लिया है कि चिड़चिड़े लोगों के लिए भाई हम बोल रहे हैं।
नहीं जो नहीं, मतलब उन आ, कैसे बताऊं, मतलब उन उनकी सोच ऐसी है कि उन्हें ऐसा लगता है कि जब मैं चिड़चिड़ा के बोलता हूँ तो सामने वाले बंदे को अच्छा लगता है, ठीक है। और कुछ लोग होते हैं जो कलिष्ठ हिंदी बोलते हैं, मतलब ऐसा हिंदी जो आ, हम हम हमारी जुबान ही ना टूटे वैसा वाला उनका।
आई जी आप तो हम पे जो है कटाक्ष कर रही हैं। हमने
अच्छा आप वैसा बोलती हैं क्या? माफ करिएगा, नहीं पता था मुझे।
<laughs> हमने अपनी हिंदी और उर्दू पे बड़ा भाई मेहनत करा है।
अरे माफ करिएगा तब, मतलब मैं ये कहना चाह रही थी कि मतलब उनका अपना ये सोच होता है।
<laughs> मतलब हाँ कि एक अच्छे लेवल के लोग देखें, उस लेवल के जो बहुत पढ़े लिखे हैं और वो उन्होंने
हाँ वही वही, हाँ हाँ वही मैं कहने जा रही थी। जैसे जो भी इस फील्ड में काम कर रहा है ना, वो कुछ एक सोच लेके आया है। जो वैसा बना रहे हैं उनका अपना सोच है। जैसे आप आप जो है वो आपने ये सोचा कि पत्रकारिता क्योंकि एक ऐसा खूबसूरत गुलदस्ता है, इसमें अच्छी और बेहतर चीजें आनी चाहिए।
हाँ हाँ, आप थाली कैसे परोस रहे हैं वो मायने रखता है।
हाँ मतलब इसमें फूल जो हो वो चुनिंदा हो, जैस्मिन के होंगे कि किसके होंगे, ये मतलब एक एक अच्छा खूबसूरत खूबसूरत।
हाँ, क्राइटेरिया सेट करके रखा हुआ।
और मैंने जब शुरू किया था तो मेरी आवश्यकता ये थी कि मैं जब बोलूं तो गांव की चाची भी ये सोचे कि हमरे घर का लड़की है, मतलब
नहीं भाई, तो हम हूँ बोले ही है तो वह समझे कि चाची भी तो ढल जाना एक्चुअल पत्रकारिता है कि नहीं, जहां हिंदी वहां हिंदी, जहां खोटा वहां खोटा।
नहीं, मतलब मेरा ये अप, वही, हाँ वही तो मतलब मतलब सब अपना जो इस फील्ड में आते हैं सब अपना एक सोच लेके आते हैं।
हाँ हाँ, जोन हाँ सेट करके रखे,
तो मेरा ये मानना था कि मतलब पत्रकारिता इतनी भी भारी ना हो कि एक मजदूर ना उठा पाए, और इतनी भी हल्की ना हो कि हवा उड़ा कर लेकर चले जाए।
उठा पाए
तो एकदम जो हम बोलते हैं, हाँ जो हम जैसे हैं एकदम वैसे ही दिखना है।
एकदम सहज भाव से बात रख देनी है,
देखिए अभी सुबह से कुछ भी जैसे मैं सुबह थी एकदम वैसे ही अभी हूँ। तो मैं चाहती हूँ नेचुरल एकदम, मतलब ऐसा कि स, हाँ, जो है वो दिखे।
जो है वो दिखे,
इसमें अगर ज्यादा कुछ आप करेंगी ना तो कितने दिन कर लेंगी, एक ना एक दिन।
लीपा पोती। अच्छा, ऐसा नहीं लग रहा है कि दोनों बहनें हैं, हाफ मैं बोल रही हूँ हाफ ये बोल रहे हैं, आप लोग बर्दाश्त कर ले रहे हैं। अच्छा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको, और एक बार आप अपने मुंह से बोल दीजिए आपकी क्या क्या चीजें हैं, ताकि मेरे से भूल से कुछ छूट ना जाए और लोग जरूर उसको विजिट करें।
मेरा एक YouTube चैनल है भारत एक नई सोच के नाम से, जाके जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए।
अरे देखो प्रमोशन कर रही बंदी।
<laughs> एक फेसबुक पेज है, पुराना वाला जो पेज था उसको भगवान की कृपा से वो अब हमारे बीच में नहीं है, जिंदा नहीं है, उस किन्हीं कारणों की वजह से वो नहीं है।
<laughs> अच्छा अच्छा अच्छा,
और एक नया पेज है भारत एक नई सोच के नाम से।
ये आप कंप्लीट कीजिए, फिर मेरा एक प्रश्न रहेगा, वो प्रश्न मैं बोल देती हूँ क्योंकि थोड़ी सी भुलक्कड़ हूँ।
ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कई लोग आ रहे हैं, खास करके युवा किशोरावस्था से ही सोचना शुरू कर देते हैं कि हाँ भाई मुझे इस क्षेत्र में जाना है और आ, लोगों की आवाज़ बनना है कहीं ना कहीं, लेकिन उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को लेकर के।
हम्म।
जैसे आपने अभी कहा कि पेज बंद हो गया, है ना,
पेज बंद हो जाता है। अब अभी नई पॉलिसी, फेसबुक की नई पॉलिसी के अनुसार वो हमारी जो earning है वो earning जो है उसको आधा से आधा से आधा कर दिया है।
गाइडलाइंस है उनके,
मतलब ऐसे समझिए कि
लोग भी तो डबल से ट्रिपल से ज्यादा होते जा रहे हैं।
हाँ होते जा रहे हैं, वो सही है, लेकिन कम से कम एक
हाँ हाँ, एक हैंडसम राशि तो होनी चाहिए ना, लोग इतने मेहनत करते हैं तो।
हाँ मतलब ऐसा भी ना हो, मैं एक बात बता रही हूँ, मैं क्यों कह रही हूँ, कम से कम ऐसा भी ना हो कि एक पत्रकार अपना बिना माइक गिरवी रखे भी जिंदा रह सके, ना वो किसी पक्ष के नेता की तरफ जाए ना विपक्ष के नेता की तरफ जाए, उसकी एक ईमानदार पत्रकारिता जिंदा रहे।
सही बात, सही बात, ईमानदारी जिंदा रहे।
हाँ, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि
ये मेरे रोंगटे मेरे खड़े हो जा रहे हैं, क्योंकि एक जो पत्रकार होता है ना, बड़ा आसान लगता है कोई भी जैसे नंबर हमने अवेलेबल कराया, हम आप पे बिल्कुल कटाक्ष नहीं कर रहे, बिल्कुल सच्चाई आप तक बयां कर रहे हैं। एक नंबर हमने दे दिया होता है ऑफिशियल कि आपको जब जरूरत हो हमें फोन करें, जी जान लगा के वहां तक पहुंचेंगे।
आपका अपना नंबर है क्या सोशल मीडिया में?
जी
तो लोग बारह बजे फ़ोन करके नहीं बोलते हैं खाली हो जगी हो कि नहीं, ये बहुत गलत करते हैं। मतलब मैं बताऊँ,
नहीं, वो तो हिम्मत अभी तक नहीं कर पाए हैं, लेकिन परेशानी होती है।
अरे भाई मेरा शुरुआत में एक चैनल, शुरुआत में हमने गलती से एक नंबर दे दिया था, उस पर रात के 12 बजे वीडियो कॉल कर रहे हैं। अरे भाई हम भी घर में रहते हैं, हमारे भी माँ बाप हैं, हमारा भी अपनी पर्सनल, रात में वीडियो कॉल कर रहे हैं।
तो शायद अभी तक मुझे नहीं कर पाए, मेरे भारी भरकम हिंदी और <laughs> दमदार आवाज़ की वजह से शायद नहीं कर पाए होंगे।
नहीं लेकिन
लेकिन ये चीज़ है कि मैं बस ये बात रखना चाह रही थी कि कभी भी आप लोगों को ज़रूरत होती है तो एक दफ़ा याद करते हैं हम लोगों को कि बातें पहुंचानी है। हमारी ना गवर्नमेंट सैलरी है, है ना, ना हमारा कुछ है, तो एक ईमानदारी को जीवित रखने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गया या बाकी जो लोग हैं उस तरह के, तो हम लोगों को भी भाई सपोर्ट करना चाहिए, है ना।
हाँ नहीं है, सपोर्ट करें। हम्म लेकिन हम एक तरीके से अभी भी गुलाम ही हैं। <laughs> पहले पहले हम किसी और के गुलाम थे, अभी हम YouTube और फेसबुक के हैं। वो कल कोई नई गाइडलाइन लाइन लाएंगे, हमें मानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारा अपना खुद का खुद का प्लेटफॉर्म है नहीं, तो हम बड़े रिस्क पे काम कर रहे हैं आपके लिए, ताकि मतलब मेरा पाँच छः साल हो गया, मुझे पता नहीं है कि हाँ मतलब और कुछ भी नहीं कर रहे हैं।
और छटाई हो जानी है, जीवन लगा दे रहे हैं ना लोग, मतलब समझिए
मतलब मैं कैसे बताऊं कि मतलब मुझे बनना कुछ और था, मैं करने कुछ और लगी, फिर मैंने पत्रकारिता का पेशा चुना, तो फिर मैंने इसकी पढ़ाई की।
ये ऐसा इमोशनल भाव, एकदम भावनात्मक दलदल है पत्रकारिता कि आप लोगों की भावनाओं से इस तरह से जुड़ जाएंगे कि फिर आप निकल ही नहीं पाएंगे।
अब मैं इसे अब जैसे कि मैंने इससे ग्रेजुएशन भी कर लिया, पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर लिया, अब आगे बनना जाना आर्मी में था, अब मैं इससे पीएचडी कर लूँ और अगले दिन पता चले कि यूट्यूब फेसबुक बंद हो गया।
बनना क्या था आपको?
अब मैं उस वाले मीडिया में जाऊंगी नहीं, क्योंकि वहाँ पर मेरा अपना एक फंडा है कि भैया आज़ादी की रोटी मिलेगी तभी तक खाएंगे, नहीं तो कुछ और करेंगे। तो वहाँ पे नहीं हो पाएगा। मुझे लगता है कि जिस तरीके से हम बोल देते हैं। जैसे मेरा अपना एक मानना है, मैं थोड़ा फेमिनिस्ट मुझे लगता है मैं हूँ, थोड़ा सा मेरे अंदर है वो कीड़ा, तो जब भी कोई ऐसी बात होती है तो मेरे मुंह से निकल जाता है कि अरे ये लोग क्या समझेंगे, जो आज भी यही समझते हैं कि औरत जो है वो रो, रोटी ही बनाएगी।
नहीं तो आपने कहा कि आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है, तो कहीं ना कहीं हमारे समाज में ही आसपास ये है ना कमी, तभी तो हम लोगों के अंदर ये चीज आता है ना, है तभी ना।
वो है, वो है, मतलब आप ऐसे समझिए कि एक डीएम बन गई हैं या एक कोई बहुत बड़ी अधिकारी बन गई हैं, वो भी समूह को आके रोटियां ही बना रही हैं, तो लोग तो यही कहेंगे ना कि अधिकारी बन जाओ लेकिन रोटी बनाना सीख लो। मतलब मेरी मम्मी और जो भी होते हैं वो लोग यही बोलते हैं।
सही बात। हाँ, जो झेली है, जो झेल चुकी है।
नहीं नहीं, मतलब मम्मी ये कहती है कि ठीक है कितना भी उड़ना आसमान में, खाना बनाना तो आना ही चाहिए, कपड़ा धुलना तो आना ही चाहिए, प्रेस करना तो आना ही चाहिए, सिलाई तो आना ही चाहिए, ले दे के सब आना ही चाहिए। तो वो है कि मतलब समाज जितना भी बड़ा हो, बन गया हो, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री महिलाएं बन गई हों, हम ट्रेन चलाने लगे हों, फाइटर प्लेन उड़ाने लगे हों, हम सब कुछ करने लगे हों, लेकिन चुनिंदा कितनी परसेंट महिलाएं वहां तक पहुंची हैं और कितनी जमीन पर हैं, इस बीच के अंतर को देखकर आप महिला सशक्तिकरण में पोस्टर में टंग रही महिला और आपके गांव की महिला के बीच का अंतर देख लीजिए।
सही बात,
यही सच्चाई है भारत की।
सही बात,
दिखाया कुछ जा रहा है, हो कुछ रहा है और वही बोलने तो खटक जाता है, बस यही है, यही है।
सही बात है। सच्चाई बोल दे तो
महिला महिला बहुत मजबूत हो रही हैं, महिलाएं तो अब फाइटर प्लेन भी उड़ा रही हैं, और उसी भारत के उसी एक गांव में आज भी पी कर आकर पत्नियों को मार दिया जा रहा है, तो हम कैसे उससे तुलना कर लें फाइटर प्लेन उड़ाने वाली महिला की हालत तो अभी भी वहीं रह गई ना।
सही बात।
कितना भी कितना भी नारा लगा लेकिन महिला तो आज भी वहीं रह गई। मैं आपको एक एक सिंपल सा एग्जाम्पल दे रही हूँ। देखिए, आप ग्रे, आप ग्रेजुएट हैं, जिनसे आपकी शादी हो वो भी ग्रेजुएट हो, हाँ, बच्चा हो गया मान लीजिए, अब बच्चे को पालने के लिए कौन रुकेगा?
हम्म,
कौन रुकेगा?
सही बात है।
माँ रुकेगी, क्योंकि वो तो जाएंगे। तो ये होता है, ये हमेशा एक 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 पॉइंट आने के बाद बैक जो आएगी ना वो महिला ही आएगी। अब एक बात सुनिए, एक बच्चे सेम सेम एज के हैं, तीन साल का लड़का, तीन साल की लड़की। लड़कवा जो होता है वो नहा धो के अपना सिंपल सी सिंपल सी बात बता रही हूँ, ये देखिएगा अभी आप भी ये बात को रिलेट कर लेंगे कि जाने अनजाने हमसे भेदभाव हो जाता है।
लड़कवा
सेम एज का बच्चा है, दोनों सेम क्लास में पढ़ते हैं, सेम स्कूल जाते हैं, बच्चा जो है वो नहा धो के आया, अपना ड्रेस व्रेस पहना एकदम, और लड़की जो है वो टिफिन पैक करेगी अपना भी और अपने भाई का भी। यहीं से शुरू हो जाता है बस, इतना छोट। अब कहेंगे भैया टिफिन करने में भी तुम भेदभाव कर रही हो, नहीं कर रही हूँ, बस बता रही हूँ कि यहीं से शुरू हो जाता है। मतलब एक जो लड़की है
साइकोलॉजिकली अगर सोचा जाए और डीपली सोचा जाए तो जाहिर तौर पे सच्चाई है।
उसको बचपन से ही बीज बो दिया जाएगा, झाड़ू सुबह उठ के लगा देना, उसके बाद तुम रेडी हो जाना। वो बात कभी लड़के से नहीं कही गई आज तक कि बेटा तुम झाड़ू नहीं तो ठीक है पौधे में पानी डाल देना, उसके बाद तुम रेडी हो जाना। वो जिम्मेदारी लड़की को सिखाई ही नहीं गई, सिखाई भी नहीं जाती है।
चलिए, लेकिन कहीं ना कहीं बदलाव बहुत बड़े स्तर पे हो रहा है।
हुआ हुआ है, है, तभी तो यहाँ बैठे हुए हैं, नहीं तो नहीं तो बैठ ही नहीं पाते।
है ना? सही बात है।
बदला है भारत।
चूल्हा चौका के बाद भी ना ये था कि भाई टीचिंग लाइन में चले जाओ या किसी लाइन में चले जाओ, सेफ जोन सेफ नहीं है।
हम्म, इसके पीछे ना एक एक लालच है, सीधी बात। महँगाई इतनी बढ़ गई है कि जितना वो कमाते हैं उतने में घर नहीं चल रहा है, इसलिए लोगों ने महिलाओं को भी फ्रंट पर रखा। बहुत अच्छी बात है, और बने, और मैं तो इस और बढ़ जाए महँगाई, कम से कम इसी बहाने तो महिलाएँ निकले <laughs> निकले इसी बहाने। मैं आपको बताऊँ, अब मैं देखती हूँ घरों में बाहर नहीं निकल रही हैं तो भी घर में सिलाई करेंगी या पत्तल या फिर पेंसिल पैक कर रही हैं, मोमबत्तियाँ बना रही, कुछ कर रही हैं महिलाएँ, कुछ ना कुछ कर रही हैं।
मोमबत्तियाँ बना रही हैं, पैड्स बना रही हैं।
ये बदलता भारत है, अच्छी तस्वीर है ये भारत के लिए, और मुझे लगता है और भी बेहतर होगा।
बदलता भारत।
क्रांतिकारी लड़कियाँ हर जगह हैं भाई, अब ऐसा नहीं है कि हम यहाँ बैठ के बकवास कर रहे हैं। मैंने गांव में भी लड़कियों को देखा है पढ़ाई के लिए, लड़ने के लिए।
सही बात है। हर घर में, हर घर में लड़ती हैं।
बदल रहा है, बदल रहा है अब तस्वीर।
बदल रहा है।
जिस समय मैं गांव में गई थी उस समय लड़कियां पढ़ने को लेके उतना वो नहीं था, मतलब
खुद ही उत्सुक नहीं थी ना, उनको चस्का नहीं लगा था वो वाला, लग गया ना, समझ आ गया कि कैसे लाइफस्टाइल अच्छी हो सकती है।
अब अब समझ आ गया। हाँ, ये रील जो है वो बदल रहा है लड़कियों को। सही बात तो ये, वो देखती हैं कि मतलब एक मैं लड़की हूँ और एक वो लड़की है, उन दोनों में, हम दोनों में अंतर क्या है, मतलब मैं भी पढ़ूँगी, मैं भी इतना कमाऊँगी कि मैं वहां पहुंच सकूं।
हम्म। हाँ। और अंतर की शुरुआत कैसे हो रही है तो स्कूलिंग से ही हो रही है, तो बस वो लोग वहीं से सजग हो जा रही हैं, है ना।
हम्म।
मेरे को लगता है कि पल्लवी से बात करते करते जैसे शाम भी हो जाए तो मतलब शाम, हाँ, अच्छा ऑलरेडी रात में है हम लोग, मतलब दिन गुजर जाए पता नहीं चलेगा। हजारीबाग पहली बार आई हैं या झारखंड पहली बार आई?
झारखंड ही पहली बार आए।
झारखंड ही पहली बार आई हैं। चलिए फिर से बहुत स्वागत है हमारी पूरी टीम, हमारे जितने दर्शक जो परिवार हैं सब आपका एक बार फिर से स्वागत करते
ऐसे ही खूब ढेर सारा प्यार दीजिएगा कि आगे किसी और प्रदेश में जाने में हिचक ना हो और अ, अ, कोई दिक्कत ना हो अगर मैं नाम लूँ।
हैं। नहीं नहीं,
फैज जी हमारे साथ हैं और अगर उन्होंने ये ना कहा होता कि आइए हम हैं आपको रास्ता बताने के लिए, तो मुझे लगता है हम लोग गया से वापस लौट गए होते। मैं गया में थी और मुझे सच में मेरा कोई कांटेक्ट नहीं है झारखंड में, कोई किसी को मैं नहीं जानती।
अच्छा अच्छा, कैसे कांटेक्ट हो गया फैज जी से, कैसे कांटेक्ट हो गया?
सोशल मीडिया फेसबुक पे मैं नंबर निकाली, इनका नंबर मिला, मैंने कहा मिलाऊं कि नहीं मिलाऊं, मिलाऊं कि नहीं, मैं मिला लेते।
अरे लेकिन ऐसे ही एक रिलेशन बिल्डअप होता है, है
हाँ, बहुत ये है कि
और ये चीज़ फैज में है कि वो सपोर्टिव है, बहुत सपोर्टिव है हर क्षेत्र में।
हम्म तो अगर आप अभी भी लाइव जुड़े हुए हैं तो इनके चैनल को जाकर ज़रूर सपोर्ट करिए। हम सभी जितने भी इस लोग हैं उन सभी को इसलिए सपोर्ट करिए क्योंकि जब आपके घर में कोई भी दिक्कत होगी ना तो हम ही आएंगे, ये आपको वादा करके जा रहे हैं। वहां से, वहां से लोग आते आते आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका एक प्रॉब्लम सॉल्व हो तो अपने जो आपके आस पड़ोस के जो क्रिएटर हैं, जो सपोर्टर, मतलब जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं, उनको सपोर्ट करने की कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा।
सही बात है, प्यार बिल्कुल देते रहिए। सही बात, सही
क्योंकि वो तो जब तक नोएडा से आपके यहाँ तक आएँगे तब तक तो पता चले खत्म ही हो जाए बवाल, तो इसलिए ज़रूरी है।
कांड हो जाए। अच्छा, झारखंड चूंकि पर्यावरणीय सुंदरी, क्या क्या बटोर के लेके जाएंगे यहाँ का कैमरे में अपने?
तो मैं तो पहली बार आई हूँ, मैं तो पहली बार आई हूँ, मतलब मैंने वीडियोस बहुत ज़्यादा देखे हैं, मतलब मैं जो कुछ देखी हूँ मैं वीडियो में, मुझे वो देखना है रियल में।
अच्छा अच्छा।
मतलब मैंने देखा कि
अच्छा, क्या क्या झारखंड का, हाँ, क्या क्या झारखंड का आपने देखा हुआ है, सोच के रखी है कि भाई ये वाला कैमरा में भाई उत्तर प्रदेश की बंदी जो है वो लेके जाएगी झारखंड से?
सबसे पहले तो मुझे वो जनजाति जो लोग हैं, जो उनका कल्चर है, वो देखना है। वो कवर हो ना हो मुझे पता नहीं है, लेकिन वो देख के जाना है। मतलब उससे ये पता चलेगा कि हम ऐसे अभाव से निकले हैं और आज हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। सब तो वैसे
क्योंकि झारखंड एक्चुअल में ना उन्हीं भाई बहनों की है, है ना, उन्हीं की है, और आप उनके लिए ही आई हैं तो ये बहुत अच्छी बात है।
हम्म। मुझे मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मैं देखती हूँ ना, मतलब एक उनका जो फोक डांस होता है वो, फिर वो कुछ कुछ,
हाँ, मांदर की थाप पे जो वो लोग नृत्य करते हैं तरह तरह का,
हाँ हाँ हाँ, वो बड़ा अलग लगता है। तो मुझे उनका जो लोकल मार,
और बिल्कुल एक साथ ताल में ताल मिला करके,
हाँ वो देखिए, वो है यूनिटी, वो है यूनिटी, वो मतलब वही, वहीं से हम, वहीं से हम निकले थे।
कहते हैं ना एकता में बल है।
अब आज एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे हैं। निकले सब वहीं से थे, सब एक समुदाय में रहते थे, सब एक दूसरे को कंधे से कंधा देते थे आगे बढ़ने के लिए।
सही बात,
आज देखते हैं अच्छा तो वो इतने का चश्मा पहना है, चलो तोड़ देते हैं, अच्छा तो ये आगे बढ़ रहा है, इसका पैर खींच देते हैं, ये हो रहा है। पहले ऐसा नहीं था, पहले हम अलग थे, अब अलग हो गए हैं, एक दूसरे से जलने लगे हैं अब, ये है।
सही। चलिए अब हम लोग शुरुआत करेंगे, क्योंकि हम लोग युवा पीढ़ी हैं, है ना, हम लोग शुरुआत करते हैं फिर से अच्छे बीज बोने की, ताकि आने वाली जनरेशन कम से कम इस ज्वलनशील मुद्दे से बिल्कुल दूर रहे, परे रहे, एक दूसरे से जलने में नाकाम रहे, वो चीज़ें, वो थिंकिंग ही ना आए उनके मन में, है ना।
हम्म। ये है, अगर अगर कुछ भी बेहतर करना है तो कोई एक अकेला इंसान ही करता है। एक एक हाड़ मांस का पुतला लाठी लेकर निकला था तो यहाँ महिलाएं बैठकर रात के पता नहीं कितने बजे बकवास कर रही हैं।
स्टार्ट तो वही करता है,
तो ये पता है, ये एक अकेला इंसान किया था। तो कोई एक अकेला, अभी मैं गया से आ रही हूँ, तो एक अकेला इंसान छीनी हथौड़ी लेकर पूरा पहाड़ काट दिया।
पहाड़ तोड़ दिया।
तो कोई एक अकेला इंसान ही होगा जो सनकी होगा। उनको भी सनकी बोल रहे थे लोग। मैं जब उनके गांव गई तो उनके बेटे बोल रहे थे कि दशरथ मांझी जी की बात कर रही हूँ, उनके बेटे बोले कि क्या बोलते हैं, मेरे मेरे पिताजी को सब कहते थे कि पागल है ये, ये पागल हो गया, इसके पास मत जाना नहीं तो पत्थर चला के सिर फोड़ देगा।
हाँ हाँ हाँ, सन की है,
तो उनको उस समय पागल कहते थे, लेकिन किसी ने समझा ही नहीं कि वो क्या करना चाह रहे थे।
पागल कहा जाता सही बात, सही बात,
22 साल में फोड़ दिए ना, तो ऐसे ही हम लोग भी कुछ ना कुछ कुछ सालों में कर कर दिखाएंगे समाज के लिए। कम से कम एक दीपक के समान ही रोशनी दे देना, वही बहुत है, बहुत है।
सही बात है, बुझे रहने से तो बेहतर है।
हाँ, कम से कम जब बहुत तेज आंधी चल रही होगी तो ये तो बोलेंगे ना,
उस समय ये लोग बचाएंगे, बहुत तेज आंधी चल रही होंगी, तुम्हारे जो दर्शक देख रहे हैं वो बचाएंगे, है ना।
वही बचाएंगे। हाँ, बचा ही रहे हैं अभी।
चलिए फिर आप अपने कैमरे के ये से उत्तर प्रदेश के लोगों को, और अब चूंकि भारत नाम ही रख दिया है आपने, शुरुआत ही अपने ये का भारत से कर दिया है, तो अब दिखाइए लोगों को झारखंड की भी खूबसूरती। हमारा जितना सपोर्ट हो पाएगा हम लोग करेंगे और फिर मुलाकात करेंगे।
बहुत धन्यवाद, आप भी सपोर्ट करिएगा जो हमें देख रहे हैं, इसलिए सपोर्ट करिएगा कि एक अलग कोई और लड़की कहीं उत्तर प्रदेश, बिहार या कहीं किसी कोने से बैठ कर ये सोच रही होगी कि मुझे निकलना है, तो उसको हाँ करूँ ना करूँ, तो सपोर्ट इतना दिखाइएगा कि आज मैं यहाँ बैठी हूँ, अगले महीने अगले साल और लड़कियाँ यहाँ आकर बैठे, तभी महिलाएं होंगी मजबूत और तभी महिलाएं होंगी सशक्त।
सही बात है, शुरुआत करूँ ना करूँ,
यही यही सच्चाई है।
सही बात,
बोलने से कुछ नहीं होता, जमीन पर करना होगा, लड़ना होगा, भिड़ना होगा और तभी कुछ हो पाएगा। नहीं तो किताब में आ, सोच, समाज में दिमाग में सोच रहे हैं कि हम भैया पहाड़ तोड़ देंगे, हम तो भैया समाज बदल देंगे, हम तो देश बदल देंगे, और कर कुछ नहीं रहे, बस सोच रहे।
बहुत अंतर है थ्योरी प्रैक्टिकल। बंद आंखों से तो ख्वाब देखते ही है ना, बहुत लोग देखते हैं।
हाँ, सब देखते हैं। मैं तो प्रधानमंत्री बनने का देख लूं <laughs> तो बंद आंखों से कुछ भी देख सकते हैं। हालांकि बनना नहीं है, मतलब लोग कहने लगेंगे कि इनका सपना है, मेरे को बनना नहीं है, मुझे नेता नहीं बनना है, ये मेरा तय है।
<laughs> स्टॉल करने लगे कुछ लोग।
ने, नेता तो कम से कम नहीं बनना है, तो ये है।
चलिए आप आगे बढ़िए, यही शुभकामनाएं हैं हमारी। पूरे दर्शक भी आज आपको देखे, आपके इतने इतने फॉलोअर्स हैं, आपने कहाँ से शुरुआत करी,
इतने नहीं है, बहुत कम है। भारत की आबादी कितनी ज्यादा है और भारत एक नई सोच मेरा नाम है, सोचिए कितना कम है अभी, और सपोर्ट चाहिए मुझे।
ऐसे ही आप बटोरिए, कोई नहीं, अभी ये झारखंड के लोग भी, हजारीबाग के लोग भी तो आपको प्यार देंगे ना।
हाँ, झारखंड के लोग जो लोग देख रहे हैं मुझे, वो प्लीज मेरे चैनल भारत एक नई सोच को जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं सुबह उठ के देखूंगी कितना बड़ा है।
सेकंड टाइम प्रमोशन कर
<laughs> मैं सुबह उठ के देखूंगी कितना बड़ा है, उसी से तय होगा कि मैं हफ्ते भर रुकूंगी या महीने भर। सुबह उठ के देखूंगी मैं।
<laughs> चलिए बहुत शुक्रिया। तो आप देख रहे हैं कि कितने बेबाकी से लेकिन कितने सहजतापूर्ण तरीके से जो है पल्लवी बात रख देती हैं। बस अब किन्हीं को खटकती हैं, किन्हीं को अच्छा लगता है। आप जैसे लोग हैं, इतना प्यार करते हैं हम लोगों को, तो हम लोग ज़रूर ही इस तरह से ही कदम ताल मिला के आगे बढ़ते जाएंगे। आप लोगों के लिए हमेशा तत्पर रहेंगे, खड़े रहेंगे। इसी के साथ इजाज़त दें, मैं अपराजिता, शुक्रिया।